हेलो friends, आज हम सीखने वाले हैं mobile में application update आया होगा तो कैसे चेक करना है और application update कैसे करना है वो पूरा मैं आज आपको डिटेल्स में सिखाने वाली हूँ। गाइस, क्या होता है ना, application आठ दिन हुए, दस दिन क्यों नहीं तो पंद्रह दिन के बाद application update को आता है। अगर वो update नहीं किया तो mobile अच्छे तरह से नहीं चलता है, स्पीड भी नहीं चलती है अच्छे से और हैंग होने लगता है। फिर क्या होता है, वो update आया तो update नहीं किया तो mobile में वायरस ज़्यादा बढ़ जाता है। इसलिए चलिए देखते हैं, mobile को अप टू डेट करते रहना चाहिए हमेशा। तो update आने के बाद आपको यहाँ पे गेट ऐप्स दिखेगा। गेट ऐप्स करके application आपके mobile में नहीं होगा तो प्ले स्टोर में जाना है। यहाँ पे प्ले स्टोर पे जाके प्ले स्टोर पे जाके यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना है गेट ऐप, और गेट ऐप सर्च करने के बाद डाउनलोड कर लेना है। गेट ऐप को यहाँ से इंस्टॉल करना है अगर आपके mobile में नहीं होगा तो। मेरे mobile में ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं क्या करूँगी, अभी मैं application update कैसा करना है वो सिखाऊंगी। अभी मुझे मैसेज आया है, गेट ऐप दिख रहे दिख रहा है आपको, वहाँ पे लिखा है वन नाइन, मतलब नाइनटीन मेरा application update को आए हैं। तो चलिए पहले वो application को ओपन करना है। application ओपन होने के बाद यहाँ पे चार ऑप्शन आते हैं, home, games, coins and me. अभी मेरे अभी हम होम पेज पे है, गेम्स पे जाएंगे तो गेम्स का ओपन होएगा, कॉइन्स का ओपन होएगा। हमें क्या करना है, अभी आ, मी पे जाना है क्योंकि वहाँ पे हमारे update आए हुए हैं, application के अपडेट्स। तो अभी हम आ गए application update पे। यहाँ पे आता है update ऐप्स। update ऑल किया तो पूरा एक साथ update होगा, मगर मुझे आपको दिखाना है इसलिए उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूरा जो जो application अपडेट्स को आए हैं वो पूरा यहाँ पे दिख जाता है। कौन सा application ट्रू कॉलर है तो उसका update आया है thirty four point three M B का आपको update आया है, वो update करना है। उसके बाद जोमेटो, मीशो सब एप्लीकेशंस update को आए हैं। अभी मैं क्या करूँगी, एक application आपको update करके दिखाऊंगी। अभी हम करेंगे मीशो update. तो update करने के बाद वहाँ क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। तो पूरा update होने तक आपको वेट करना पड़ेगा। नेटवर्क के हिसाब से टाइम ज़्यादा ही भी लग सकता है, कम भी लग सकता है। तो गाइज़, मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और आपका और कोई प्रॉब्लम है mobile से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट्स करके बोल सकते हो, मैं आपको उसका भी सॉल्यूशन बोल दूँगी, वो भी प्रॉब्लम मैं आपको सिखा दूँगी अगर कोई भी सेटिंग्स में आपको प्रॉब्लम आ रहा है mobile के application में तो। तो आइए, मेरा application अभी वो update हो गया है। अभी थोड़ी से थोड़ी देर में वो लोडिंग होने के बाद उसका जो यहाँ पे मीशो आया है ना अपडेट्स के इसमें, तो वो यहाँ से मीशो का नाम हट जाएगा। अभी हर थोड़ी देर उसका, उसको हमें वेट करना पड़ेगा। तो हो गया update. अपडेट होने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है ओपन का। ओपन के बाद वो ऑटोमेटिकली वो ऑप्शन चला जाता है, क्योंकि वो application हमने क्या किया है, update कर दिया है। अब यहाँ पे आता है install successfully, open it now. यहाँ पे ऐसा हमें मैसेज आएगा और तो application वो ओपन हो जाएगा। मतलब वो application में कुछ update किया होगा, कुछ चेंजेस किए होंगे उन्होंने बैकएंड में, तो आपको update करने के बाद उसकी जो भी सर्विस है वो आपको मिल जाएगी। तो ठीक है गाइज़, thank.